Hello friends, welcome to Ghatna Chakra series. आज हम लोग बात करने वाले हैं पठार के बारे में, ठीक है। यानी कि पठार में हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, नोट्स, ठीक है। इससे रिलेटेड जो नोट्स है पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे देखिएगा कि प्रायद्वीपीय भारत की चट्टानों की उत्पत्ति लगभग 3600 मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी, ठीक है। यानी कि देखिए प्रायद्वीपीय भारत की चट्टानों की उत्पत्ति 3600 मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग देखते हैं इसमें जो महत्वपूर्ण बात है अब उसको देख लेते हैं। कार्बोनिफेरस युग के पहले ये गोंडवाना लैंड का एक भाग था, ठीक है। कार्बोनिफेरस युग के दौरान दामोदर, सोन, महानदी और गोदावरी बेसिन में कोयले का निर्माण हुआ, जबकि क्रेटेशियस युग के दौरान अत्यधिक ज्वालामुखी उद्गार से दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ था। इसी काल में दक्कन के पठार बेसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण हुआ और दक्कन ट्रैप का निर्माण लगभग 146 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था, ठीक है। प्रायद्वीपीय पठार में चौड़ी छिछली घाटियां एवं गोलाकार पहाड़ियां हैं, ठीक है। इस पठार के दो मुख्य भाग हैं, यानी कि दक्कन के पठार के कितने कितने भाग हैं, दो भाग हैं। यानी कि देखिएगा कि इसमें मध्य उच्च भूमि और दक्कन का पठार, ठीक है। अब हम लोग इसमें देख लेते हैं कि जो दक्कन ट्रैप है, दक्कन ट्रैप का जो निर्माण हुआ था 146 मिलियन वर्ष पूर्व हुआ था। प्रायद्वीपीय पठार में चौड़ी छिछली घाटियां एवं गोलाकार पहाड़ियां हैं। इस पठार के कितने भाग हैं, दो भाग हैं, मध्य उच्च भूमि और दक्कन का पठार, ठीक है। नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित मालवा का पठार अधिकतर भागों को मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। यानी मालवा पठार के जो अधिकतर भाग है उसको मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। मध्य उच्च भूमि पश्चिम में चौड़ी और पूर्व में संकीर्ण है। मध्य उच्च भूमि के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड और बघेलखंड पठार के नाम से जाना जाता है। दामोदर नदी द्वारा अपवाहित छोटा नागपुर पठार मध्य उच्च भूमि का भाग है, ठीक है। ये छोटा नागपुर का पठार क्या है, मध्य उच्च भूमि का ही भाग है। छोटा नागपुर पठार का विस्तार झारखंड के रांची, हजारीबाग, संथाल परगना, पलामू, धनबाद, सिंहभूम जिलों में तथा पश्चिमी बंगाल पश्चिम बंगाल के पुरुलिया जिले में लगभग सतासी हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग क्षेत्र वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। इस पठार में विभिन्न ऊंचाइयों के पठारों का क्रम मिलता है। और देखिएगा मध्य पश्चिमी भाग पर पाट भूमि है और जिसकी अधिकतम ऊंचाई 1100 मीटर है। सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला ये प्रश्न है कि पाट प्रदेश का जो है ऊंचाई कितनी है, तो 1100 मीटर है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा इस पठार के प्रत्येक दिशा में सोपान मिलते हैं। छोटा नागपुर पठार में ढाल तीव्र स्कार्पों के रूप में पाए जाते हैं, अतः एक अग्र गंभीर मैदान है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि छोटा नागपुर का जो पठार है वो कैसा है, तो अग्र गंभीर है। मध्य उच्च भूमि क्षेत्र में बहने वाली नदियां चंबल, सिंधु, बेतवा तथा केन दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ बहती है। इस प्रकार ये नदियां इस क्षेत्र के इस क्षेत्र के ढाल को दर्शाती है। इस क्षेत्र के किसको दर्शाती है? ढाल को दर्शाती है, ठीक है। मालवा का पठार लगभग 530 किलोमीटर लंबाई एवं 390 किलोमीटर चौड़ाई के साथ प्रायद्वीप के लगभग एक लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर विस्तृत है, ठीक है। इसके उत्तरी सीमा अरावली एवं दक्षिणी सीमा विंध्य श्रेणी और पूर्वी सीमा बुंदेलखंड पठार द्वारा निर्धारित की जाती है। आप इसको मैप से भी देख सकते हैं। जैसे देखिए कि ये पठार को दिखाया गया है, ये लद्दाख का पठार देखिए यहाँ पर है, मेघालय का पठार यहाँ, छोटा नागपुर का पठार यहाँ है, मालवा का पठार यहाँ है, काठियावाड़ क्षेत्र देखिए गुजरात का क्षेत्र है, महाराष्ट्र का पठार महाराष्ट्र में, ठीक है, तेलंगाना का पठार है, फिर दंडकारण्य क्षेत्र है, कर्नाटक का पठार, दक्कन का पठार, तेलंगाना का पठार, ये सब आप मैप के जरिए देख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं दक्कन का पठार एक त्रिभुजाकार भूभाग है। देखिए दक्कन का पठार है, है ना, ये जो है ये कैसा भाग है? त्रिभुजाकार भाग है। ये जो भाग है ये त्रिभुजाकार क्षेत्र है, ठीक है। उसके बाद देखिए जो नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है, इसके उत्तर में चौरे आधार पर सतपुरा की श्रृंखला है, जबकि महादेव, कैमूर तथा मैकाल श्रृंखला इसके पूर्वी विस्तार को प्रदर्शित करती है। दक्कन ट्रेप में काली मृदा पाई जाती है, जिसका निर्माण बैसाल्ट लावा के अपक्षय और अपरदन के फलस्वरूप हुआ है, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं अरावली की पहाड़ियाँ प्रायद्वीपीय पठार के उत्तर पश्चिमी किनारे पर स्थित है। ये बहुत अधिक खंडित और अपरदित पहाड़ियाँ हैं। प्रायद्वीपीय पठार का एक भाग उत्तर पूर्व में पाया जाता है। स्थानीय रूप से मेघालय पठार कार्बो एंगलंग पठार तथा उत्तर कचार पहाड़ के नाम से जाना जाता है। यह भ्रंशन के कारण प्रायद्वीपीय भाग से मालदा गैप द्वारा पृथक हो गया है। किसके द्वारा पृथक हुआ है? मालदा गैप। मालदा गैप पश्चिम बंगाल, मेघालय व कार्बो कार्बी एंगलोंग पठार को छोटा नागपुर पठार से अलग करता है। मेघालय पठार में तीन महत्वपूर्ण पहाड़ियां हैं, इसके बारे में आप जरूर याद रखिएगा, गारो, खासी और जयंतियाँ, ठीक है। भुवन पहाड़ियाँ मीजो हिल्स का भाग है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि भुवन पहाड़ियाँ जो है वो किसका भाग है, तो मीजो हिल्स का भाग है, ठीक है। दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ पे है? ओडिशा में पड़ता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश के आठ हजार यानी कि नवासी हजार अठहत्तर वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, ठीक है। इस क्षेत्र का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार 480 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण तक विस्तार 320 किलोमीटर पाई जाती है। अब इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा गया है मैं आप लोगों के समक्ष उसको रख रहा हूँ। जैसे देखिएगा, भारत के दक्कन के पठार पर बैसाल्ट निर्मित लावा शैलों का निर्माण कब हुआ है, तो इसका निर्माण क्रेटेशियस युग में हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए मेघालय का पठार कहाँ स्थित है, तो प्रायद्वीपीय खंड में स्थित है।
उसके बाद देखिए भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुआ था, कब निर्मित हुआ? पैलियोजोइक महाकल्प में निर्मित हुआ था। उसके बाद देखिए छोटा नागपुर पठार का सर्वाधिक घना बसा जिला धनबाद क्यों है? इसके पीछे कारण है खनन उद्योग का विकास और औद्योगिकरण, ठीक है। उसके बाद देखिए छोटा नागपुर का पठार क्या है, मैं अभी अभी आपको बताया था नोट्स में कि ये क्या है, एक अग्र गंभीर मैदान है, ठीक है। क्या है? अग्र गंभीर मैदान है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये आप ऑप्शन के हिसाब से मार सकते हैं, ठीक है। ये बी सी डी का क्रम देखिए वो क्या है, तो ये मैं देखिए नर्मदा नर्मदा ताप्ती रिफ्ट घाटी क्षेत्र को दर्शाया गया, बी छत्तीसगढ़ मैदान, सी छोटा नागपुर पठार और डी पश्चिमी घाट के पूर्वी में वृष्टि छाया प्रदेश, ठीक है। सात नंबर का सवाल देखिएगा, अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो मालवा का पठार स्थित है, ठीक है। अगला देखिएगा आठ नंबर का दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ स्थित है? दंडकारण्य क्षेत्र जो है छत्तीसगढ़ और ओडिशा में पड़ता है, ठीक है। उसके बाद देखिए नौ नंबर का सवाल, दंडकारण्य भारत के किस भाग में स्थित है? तो मध्यवर्ती भाग में स्थित है। बिहार के निम्न हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? इसका देखिए आंसर देखिएगा खड़गपुर पहाड़ियाँ, ठीक है। इसमें सी आंसर क्या है, अपेक्षाकृत सबसे पुराना क्या है? खड़गपुर पहाड़ियाँ है, ठीक है। खड़गपुर पहाड़ियाँ धारवाड़ क्रम की है, जबकि रोहतास पठार विंध्यन क्रम का है। उत्तर पश्चिम पहाड़ियाँ तृतीय क्रम की तथा उत्तर गंगा का मैदान नवीनतम है। निम्न में कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा भुवन पहाड़ियाँ, ठीक है। इसलिए कि हम लोग अभी अभी देखे भुवन पहाड़ियाँ मीजो हिल्स का भाग है जो पूर्वोत्तर हिमालय का अंग है, जबकि गारो खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ मेघालय पठार का भाग है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं अगले टॉपिक का। अगला टॉपिक मेरा है तटीय मैदान, यानी कि भारत की तटरेखा के बारे में हम लोग यहाँ पर जानते हैं। नोट्स देखिएगा, भारत तीन ओर समुद्र से घिरा हुआ है। भारत की तटरेखा की कुल लंबाई जो है 7516.6 किलोमीटर है। भारत की तटरेखा पूर्व में बंगाल की खाड़ी, दक्षिण में हिंद महासागर और पश्चिम में अरब सागर सहित मुख्य भूमि और द्वीपों से घिरी हुई है। भारत की तटरेखा पर नौ राज्य एवं चार केंद्र शासित प्रदेश स्थित है। तटरेखा पर भारत के कितने राज्य हैं? नौ राज्य है और केंद्र शासित प्रदेश चार है। अब इसको हम लोग एक बार देख लेते हैं। जैसे देखिए नौ राज्य कौन कौन से हैं, देखिए एक नंबर में गुजरात और दूसरा नंबर में महाराष्ट्र। इसकी लंबाई भी देख लीजिए, बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर है गुजरात का तटरेखा की लंबाई। महाराष्ट्र में छः सौ बावन दशमलव छः, गोवा है एक सौ अट्ठारह और कर्नाटक दो सौ अस्सी, केरल पाँच सौ उनहत्तर दशमलव सात, तमिलनाडु ये नौ सौ छः दशमलव नौ, आंध्र प्रदेश जो है नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात, ओडिशा चार सौ छिहत्तर दशमलव चार, पश्चिम बंगाल एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच किलोमीटर, दादर और नगर हवेली और दमन और दीव बयालीस दशमलव पाँच, लक्षद्वीप एक सौ बत्तीस, किलोमीटर, पुडुचेरी तीस दशमलव छः, अंडमान और निकोबार एक सौ छियानवे, ये सॉरी उन्नीस सौ बासठ, और कुल जो है इस प्रकार हम लोग देखते हैं सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः। अब ये जो डाटा है गृह मंत्रालय भारत सरकार एवं केंद्रीय जल आयोग का डाटा है, ठीक है। अब 26 जनवरी 2020 से दमन और दीव तथा दागर, दादर और नगर हवेली को विलय कर एक केंद्र शासित प्रदेश दादर और नगर हवेली तथा दमन और दीव कर दिया गया है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि भारत का नवीनतम केंद्र शासित प्रदेश कौन है, तो दादर और नगर हवेली तथा दमन और दीव। लद्दाख और जम्मू कश्मीर कभी नहीं मानिएगा इसके, इसलिए कि वो इकतीस अक्टूबर 2019 को बना है, जबकि दादर और नगर हवेली और दमन और दीव छब्बीस जनवरी 2020 को बना है, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं भारत की मुख्य भूमि से लगे कुल तट की लंबाई पाँच हज़ार चार सौ बाईस दशमलव छः किलोमीटर है। मुख्य भूमि से दूर कुल तट की लंबाई दो हज़ार चौरानवे किलोमीटर है। भारत में राज्यों में गुजरात राज्य की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है, ये भी बात आप याद रख लीजिएगा। और सबसे छोटी तट किसका है, तो गोवा का है, ठीक है। चलिए अब हम लोग इसको थोड़ा मैप में देख लेते हैं। भारत के तटीय राज्य देखिएगा, पश्चिम बंगाल है, ओडिशा है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु, केरल, इधर गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, ये तटीय राज्य हैं, ठीक है। स्थल से सागर की ओर निकले भागों को मिलाने वाली सीधी रेखा को आधार रेखा कहा जाता है। किसी भी देश के प्रादेशिक जल क्षेत्र को क्षेत्रीय सागर कहा जाता है। क्षेत्रीय सागर जिसको टेरिटोरियल सी की दूरी आधार रेखा से सागर की ओर मापी जाती है, जो सामान्यतः 12 समुद्री मील तक होती है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इस क्षेत्र के उपयोग का भारत को संपूर्ण अधिकार प्राप्त हो, यानी 12 समुद्री मील तक भारत को यानी किसी भी देश को संपूर्ण अधिकार होता है। समीपस्थ मंडल का विस्तार आधार रेखा से 24 समुद्री मील तक होता है। इस क्षेत्र में भारत को सीमा शुल्क वसूली और वित्तीय अधिकार प्राप्त होता है। किसी भी देश का अनन्य आर्थिक क्षेत्र की बात यदि की जाए, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की बात की जाए, तो आधार रेखा से ये 200 समुद्री मील तक होता है। इस क्षेत्र में भारत को वैज्ञानिक अनुसंधान की छूट मिली हुई है, ठीक है। अब देख लीजिए यहाँ पर आधार रेखा, आंतरिक जल रेखा ये है और अनन्य आर्थिक क्षेत्र ये 200 नॉटिकल मील तक है, ठीक है। स्थलीय भाग एवं आधार रेखा मध्य सागरीय जल को आंतरिक, आंतरिक जल कहते हैं। अब हम लोग इससे रिलेटेड देखिए जो क्वेश्चन पूछा जा चुका है उसके बारे में बात कर लेते हैं। निम्नलिखित में से किस तट से भारत को औसत समुद्र तल मापा जाता है, तो ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है आपका चेन्नई। इसका राइट आंसर क्या होगा, चेन्नई होगा, ठीक है।
उसके बाद देखिए भारत के प्रादेशिक जल क्षेत्र का विस्तार जो है वो कितना है, तटरेखा से बारह समुद्री मील है, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत की तटरेखा की कुल लंबाई कितनी है, तो पचहत्तर सौ यहाँ तो दे दिया गया है, लेकिन राइट आंसर है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। उसके बाद देखिए भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है, तो हम लोग अभी अभी देखें सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः ये किलोमीटर है। ये सारा ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन से गलत है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे लंबा है, अभी अभी हमने बताया कि गुजरात, यानी कि सबसे लंबा गुजरात और सबसे छोटा गोवा का है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं छः नंबर, भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसकी तटरेखा की लंबाई सबसे अधिक है, राइट वही आंसर है, ठीक है, वही क्वेश्चन है, यानी यूपीपीसीएससी में ये पूछा जा चुका है। उसके बाद देख लीजिएगा कि गुजरात का कितना है, तो बारह सौ चौदह दशमलव सात, महाराष्ट्र का छः सौ बावन दशमलव छः, आंध्र प्रदेश का नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात और केरल का पाँच सौ उनहत्तर दशमलव सात। भारत में कितने राज्य तटरेखा से लगे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ, ठीक है। अगला देखिएगा, प्राचीन भारतीय इतिहास भूगोल में रत्नाकर किसका सूचक था, रत्नाकर जो है हिंद महासागर का सूचक था, ठीक है। उसके बाद सर्वाधिक तटीय अपरदन किसमें हो, किसके द्वारा होता है, लहरों के द्वारा होता है। बस ये आज का लास्ट सवाल है। इसके बाद जो है हम लोग फिर बात करने वाले हैं, इसके बाद जो सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लोग पूर्वी एवं पश्चिमी तट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।